आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी, सुपर हेल्दी और बिना टाइम लगाए साउथ की फेमस सेट डोसे की रेसिपी। सेट डोसा जिसे आप पोहा डोसा भी बोल सकते हैं या फिर आप इसे Instant Appam भी बोल सकते हैं। बिना ऑयल के आप इस हेल्दी टेस्टी नाश्ते को कभी भी तैयार कर सकते हैं। एकदम रुई जैसा होता है, खाने में इतना टेस्टी कि आपको इस रेसिपी से प्यार हो जाएगा। पूरा वीडियो वॉच करें, बहुत ही स्पेशल Instant chutney भी साथ ही बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। हाय एवरीवन, मैं हूं पारुल, CookwithParul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एकदम हल्का फुल्का स्पॉन्जी जालीदार poha appam बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ तीन चौथाई कप पोहा। तीन चौथाई कप यानी एक कप से थोड़ा सा कम। दो से तीन बार बिल्कुल बढ़िया से पानी से हम पोहे को धो लेंगे। तो लीजिए, पोहा मैंने बिल्कुल बढ़िया से दो से तीन बार धो लिया है, पानी सारा निकाल दिया है। अब इस स्टेज पर इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी। मेजरमेंट के लिए जो कटोरी या कप ले रहे हैं उसी के अनुसार पूरा नाप लें। तीन चौथाई कप पोहा और एक कप सूजी। सूजी यहाँ आप कोई भी ले सकते हैं, ये मैंने सिंपल वाली नॉर्मल सूजी ली है क्योंकि फाइनली हमें बैटर को पीसना है। यहाँ पर बस आप रेशो का ध्यान रखिएगा। साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश दही। चम्मच से छह बड़े चम्मच मैंने दही लिया है। स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। जिस कप से आपने सूजी ली थी उसी से एक कप में पानी ले रही हूँ, सारा एक साथ नहीं, पहले थोड़ा डालिए और सब चीजों को बिल्कुल बढ़िया से मिक्स करेंगे। बेसिकली इस इंस्टेंट स्पॉन्ज डोसा को बनाने के लिए आपको बस तीन चीजें चाहिए, पोहा, सूजी और दही। साउथ में इसको set dosa, sponge dosa, instant poha appam या पोहा डोसा भी बोला जाता है। घर के जो बड़े लोग हैं जिन्हें कुछ भी खाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, वो ये नरम सा बहुत ही बढ़िया जालीदार डोसा खा सकते हैं। खाने में बड़ा टेस्टी लगता है। और पूरा एक कप पानी डाल के बढ़िया से करेंगे मिक्स। अच्छे से मिक्स कर कर इसको हम रखेंगे दस मिनट रेस्ट पर। तो जब तक हमारा बैटर रेस्ट कर रहा है, फटाफट बनाते हैं अपने Instant Poha appam के लिए जबरदस्त वाली tasty hotel style instant chutney. Hotel style फटाफट वाली चटनी बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच सींगदाना यानी कि रोस्टेड मूंगफली, और ये मैंने लिए रोस्टेड चना दाल जिसे हम दालिया भी बोलते हैं। आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे भुना चना होता है ना, बस ये उस तरीके से आधी वाली जो मिलती है मैंने वो ली है। भुना चना हो तो वो भी ले सकते हैं। डाल देंगे दो बड़ा चम्मच। अब इसमें डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ, बहुत बढ़िया बनती है चटनी, एकदम इंस्टेंट, कोई कुकिंग नहीं। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा करी पत्ता, लगभग छह सात पत्तियां, पांच से छह लहसुन की कली। चटनी को एकदम मजेदार और चटपटा बनाने के लिए डालेंगे चार सूखी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटी चम्मच जीरा। साथ ही चटनी को एकदम टेंगी मजेदार बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच इमली का पानी। आप इमली की जगह थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे लगभग चार चम्मच पानी। पानी डाल के बिल्कुल बढ़िया गाढ़ी सी मजेदार सी चटनी हम पीस लेंगे। और ये लीजिए हमारी एकदम अमेजिंग सी झटपट इंस्टेंट वाली होटल स्टाइल चटनी है बिल्कुल तैयार। चटनी के लिए तड़का बनाने के लिए आप तड़का पैन में सबसे पहले डालें एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को करेंगे गरम। ऑयल के गरम होते ही सबसे पहले जाएगी एक छोटी चम्मच सरसों, और सरसों के चटकते ही इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा करी पत्ता। गैस को बंद कर देंगे और गरम ऑयल में ही हम डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च। ऐसे घुमाएंगे लीजिए, तड़का हो गया है तैयार और चटनी पर इस तरह से ऊपर से लगा देंगे। परफेक्ट। लीजिए, इतनी जल्दी हमारी उडुपी होटल स्टाइल चटनी है बिल्कुल तैयार। और ये लीजिए, बैटर हमारा बिल्कुल बढ़िया से फूल गया है। परफेक्ट। अब हमें क्या करना है, आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में हम सारे मिक्स को डाल देंगे। बहुत ही सिंपल और सरल रेसिपी है। अब इसको हम बिल्कुल बढ़िया से एकदम फाइन पीस लेंगे। अगर आपको पानी की जरूरत लगे तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी आप और ऐड कर सकते हैं। मतलब ऐसा बैटर बनाना है, ना ज्यादा पतला ना ज्यादा गाढ़ा। और ये लीजिए, हमारा फटाफट से स्पॉन्ज डोसा यानी सेट डोसा का बैटर है बिल्कुल तैयार। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ना बहुत ज्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज्यादा पतला, बिल्कुल परफेक्ट स्मूथ बैटर तैयार हुआ है और कितनी जल्दी। तो देखिए इस तरह गिर रहा है लेकिन नीचे कोई रिबन नहीं बन रहा है। बिल्कुल ये कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। और अपने poha appam को एकदम सॉफ्ट और जालीदार बनाने के लिए यहाँ पर हम इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच फ्रूट सॉल्ट। इससे जो हमारा डोसा है वो बिल्कुल जालीदार और सॉफ्ट एकदम रुई जैसा बनेगा। इसके ऊपर डाल देंगे एक छोटी चम्मच थोड़ा सा पानी इसको एक्टिवेट करने के लिए। देखिए बबल्स आ गए ना। बस अब आप जेंटली पूरे मिक्स को एक ही डायरेक्शन में इस तरह से घुमाएं और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया एकदम वॉल्यूमाइज्ड आप देख सकते हैं फूला फूला सा हमारा बैटर तैयार हो गया है। चलिए बनाते हैं बिल्कुल होटल स्टाइल स्पॉन्ज डोसा। मैंने गैस पर पहले ही एक तवे को चढ़ा दिया था। तवे को पहले आप मीडियम फ्लेम पर बढ़िया गर्म कर लें। जरूरी पॉइंट, ठंडे तवे पर ना डालें, हल्का तवा गर्म होना चाहिए। अब गर्म तवे पे हम डालेंगे आधा कप भरकर बैटर और देखिए अपने आप ये स्प्रेड होने लगेगा। और बस इसी तरह से ये छोटे साइज के appam बनाए जाते हैं। और फ्लेम को कर देंगे अब हम लो, और लो फ्लेम पे बढ़िया से इसको नीचे से सिकने देंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि इसमें जाली पड़ने लगेगी। आप कभी साउथ में यानी अगर आप कभी बैंगलोर आते हैं तो बहुत ही फेमस है यहाँ पर स्पॉन्ज डोसा, जरूर खाइएगा, बहुत पसंद आएगा। उसी का इंस्टेंट वर्जन आज ये मैंने बनाया है जो आप इजीली घर में बना सकते हैं सेम टेस्ट में। ये देख रहे हैं किस तरीके से जाली इस पर आ रही है, यही होती है इसकी खास बात। बहुत ही सॉफ्ट होता है, बच्चे तो मांग मांग कर खाएंगे। और धीरे धीरे स्टीम से ऊपर की जो सरफेस है वो अपने आप ही सिकने लगेगी। आपको इसको पलट कर भी नहीं सेकना है। इससे अच्छा डोसा हो सकता है। अक्सर यही परेशानी होती है ना कि स्प्रेड नहीं हो रहा, डोसा चिपक रहा है, ये सब कोई झंझट नहीं है। ये देखिए किस तरह से जाली आई है, बहुत बेहतरीन। ये देखिए मैं जूम करके आपको दिखाती हूँ और ये देखिए मैं आपको नीचे से भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सुंदर इसका कलर आया है, बहुत ही बढ़िया। तो इसको निकाल लेंगे और ये देखिए मुझे कुछ कहने की भी जरूरत नहीं है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया जाली पड़ी है, बिल्कुल जैसे बाजार और यहाँ पर उडुपी सुखसागर में मिलता है ना सेट डोसा, बिल्कुल वैसे ही। कोई खाकर भी नहीं बता पाएगा कि ये पोहे से बना हुआ डोसा है, है ना एकदम बेहतरीन। चलिए मैं फटाफट आपको दूसरा भी बनाकर दिखाती हूँ। और ये देखिए ऊपर की सरफेस बिल्कुल बढ़िया स्टीम से पक गई है। आप चाहे तो पलट कर भी सेक सकते हैं, लेकिन poha appam यानी कि स्पॉन्ज डोसा में जरूरत नहीं होती। इसी तरह ये बहुत बढ़िया सिक जाता है। तो चलिए बस इसको भी उतार लेंगे।
ये देखिए जाली देखिए, मैं आपको एकदम बढ़िया से दिखाती हूँ। ये देखिए, है ना एकदम बढ़िया, मन कर गया ना आपका भी बनाने का। तो अब पोहे से बनाइएगा, इतने मजे से, इतने हल्के हल्के बनेंगे और एकदम बढ़िया कलर, परफेक्ट। और सारे ही स्पॉन्ज डोसा हम इसी तरह से तैयार करेंगे। और आपने देखा बिल्कुल बिना तेल के, कोई घी नहीं, कोई तेल नहीं, इसी तरह आपके सारे स्पॉन्ज डोसा तैयार होंगे। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारा सुपर सॉफ्ट फ्लफी जालीदार होटल स्टाइल poha appam यानी स्पॉन्ज डोसा। जरूर जरूर बनाने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है, कोई भी बना सकता है जैसे आपने देखा, और सिंपल से इंग्रेडिएंट से जो आपके घर में ही है। तो बस अब देर कैसी, जब लग जाए अचानक भूख, कुछ खाना हो हेल्दी और टेस्टी, फटाफट बनाइए ये स्पॉन्ज डोसा। 100% मेरी गारंटी है, पहली बार में ही आपका स्पॉन्ज डोसा बहुत ही बेहतरीन बनेगा। अब तो ये ठंडे भी हो चुके हैं, तब देखिए अब पीछे से मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कितने बढ़िया सुपर सॉफ्ट, ये देखिए रुई जैसे नरम, कोई भी खा ले, जिसकी दांतों की भी कोई परेशानी है ना, वो भी इजीली खा सकता है इसको। और घर के सभी बच्चे बड़े मांग मांग कर खाएंगे, सब बार बार बनवाएंगे। और यहाँ मैंने स्पॉन्ज डोसे को सर्व किया है होटल स्टाइल इंस्टेंट वाली चटनी और नारियल चटनी के साथ। मेरे पास नारियल चटनी भी बनी हुई रखी हुई थी तो मैंने वो भी सर्व कर दी है। तो प्लीज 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 फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा। आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत ही खुशी होती है, मैं एक एक कमेंट पढ़ती भी हूँ और आपको आंसर भी देती हूँ। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट में जरूर बताइए, मुझे बहुत ही खुशी होगी, मुझे मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए और भी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज बनाने का। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी मेहनत और रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 लाइक जरूर कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल CookwithParul पर नए आए हैं तो प्लीज नीचे दिए गए रेड बटन पर जहां सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर क्लिक कर दीजिए। पास ही बनी बेल बटन भी आप जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए और आप मेरे वीडियोस रोज देख पाए। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।